नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका तपस्वी IAS एकेडमी के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक्स के वीडियो कोर्स के अंदर। आज मैं Kardam Raval आपसे बात करने वाला हूँ एक अलग ही मुद्दे के ऊपर, सोशल हेल्प ग्रुप और जो फूड सिक्योरिटी होती है जिसे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसके बारे में। तो आज का लेक्चर होगा दो चीजों के ऊपर, जैसे पिछले लेक्चर के अंदर हमने से भी देखा था और देखा था कि उनके साथ regards to various common questions जो पूछते हैं लोग जो नहीं पता होते आम आदमी को, कैसे कैसे स्टॉक मार्केट और सेबी के रिगार्डिंग क्वेश्चंस होते हैं वो से भी देखा। तो इस लेक्चर के अंदर देखेंगे सोशल हेल्प ग्रुप्स, इसको Self Help Groups भी बोलते हैं। तो Self Help Groups का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, कैसे हुआ, कहाँ तक अब पहुंचे और क्या इसके रिगार्डिंग बेनिफिट्स जो है वो देश की जनता को कैसे मिल रहा है और इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है और अभी जो है इसकी प्लेस कहाँ पर पहुंची है और कितना जो है इसने ग्रो किया है। तो इन मुद्दों के ऊपर डिस्कशन करने के बाद ये रहेगा पार्ट ए और पार्ट बी के अंदर हम देखेंगे कि जो सरकार, जो हमने अभी रिसेंटली करंट अफेयर्स में भी देखा था कि भाई फार्मर्स की इनकम 2022 तक डबल करनी है और जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो 150% इनपुट कॉस्ट का देना है। तो ये जो पैसे इनको देते हैं तो इनसे ये गुड्स जो खरीदते हैं, वो गुड्स यानी कि जो क्रॉप्स खरीदते हैं उसको फेयर प्राइस शॉप के माध्यम से जो है लोगों तक पहुंचाते हैं, ताकि भारत की 75% आवाम जो है फेयर प्राइस शॉप से जो है गुड्स खरीद सके, यानी कि क्रॉप्स और फूड प्रोडक्ट्स खरीद सके और उन लोगों को जो खाने की जो बेसिक नीड है उसको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के साथ भी कनेक्ट करके क्या सोचा गया, कब से इसकी स्थापना हुई और हाल की परिस्थितियां क्या है, क्या रिफॉर्म्स आए, सब कुछ देखेंगे इस वीडियो लेक्चर के अंदर। तो ये वीडियो जो है आपकी ओर प्रस्तुत किया जा रहा है UPSC IAS exams के द्वारा, जो एक हमारा यूट्यूब चैनल भी है। अगर आपने यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और रेड कलर का बेल आइकन जो है उसको प्रेस करें, ताकि आपको the Hindu editorial के अलावा काफी सारे नए टॉपिक्स के वीडियोस भी वहां पर मिलेंगे upsc के कंटेक्स्ट के अंदर। तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल से मत भूलिएगा। तो ये है आज के टॉपिक का पहला साइड। तो ये है evolution of Self Help Groups के बारे में। तो ये भी जो बात आती है ना Self Help Groups की, ये आती है ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश से, जो 1975, 1975 के अंदर एस्टेब्लिश हुआ था। एक इकोनॉमिस्ट थे प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, जो चिटागांव यूनिवर्सिटी को बिलोंग करते थे। इसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ है वही गरीबों की मदद के लिए और जो सबसे कम समय के अंदर जो है बहुत ज्यादा आगे बढ़ा है। ये एक रूरल क्रेडिट डिलीवरी सिस्टम का भी यहाँ पर काम करता है और ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि इंडिया के अंदर Self Help Groups है, इंडिया से अलग-अलग कंट्रीज जो है वर्ल्ड के 53 से भी ज्यादा कंट्रीज जो है उसके अंदर जो डेवलपिंग कंट्रीज है वहां पर Self Help Groups की सिस्टम अवेलेबल है। तो 1997 में जो वर्ल्ड माइक्रो क्रेडिट समिट हुई थी वॉशिंगटन के अंदर, जहां पे डेवलप और डेवलपिंग कंट्रीज आए थे, तो वहां पर डिस्कस हुआ कि भाई रूरल पॉवर्टी जो है उसको इराडिकेट करने के लिए या फिर जो है हेल्प प्रोवाइड कराने के लिए क्या-क्या चीजें अभी अवेलेबल है। तो यहाँ पर हमको देखने को मिला the tool of micro credit is nothing another than Self Help Groups.
इसका इवोल्यूशन इंडिया में कैसे हुआ ये देखते हैं। इवोल्यूशन इन इंडिया, तो जो बड़ी बड़ी बैंक्स होती है ना, ये होती है इनसफिशियंट। क्यों भाई? फाइनेंशियल सर्विसेज ये लोग प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन उन लोगों को जहाँ पर इनको मुनाफा पैसा मिलता है। गरीबों के लिए यहाँ पर कोई जगह नहीं है बड़ी बड़ी बैंकों के पास। तो सोसाइटी के अंदर जो पुअर लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनके रिगार्डिंग क्या है, गवर्नमेंट ने क्या कुछ इसके रिगार्डिंग कोई सेटअप किया है? तो अर्ली एटीज में एक नई चीज आई, new apex bank. New apex bank, जो एपेक्स बैंक थी उसका नाम था नाबार्ड। जो फाइनेंशियल नीड्स थी गरीब वर्ग की, भारत की जो गरीब जनता है उसकी हेल्प करने के लिए यहाँ पर गवर्नमेंट ने कोऑपरेटिव एट्रीब्यूट देखा 1960 से 70 के टाइम पीरियड के अंदर। तो नाबार्ड का एस्टेब्लिशमेंट हुआ जिसको गवर्नमेंट से फ्री रखा गया, और ये जो है एक सब्सिडीज तरह की चीजें जो है प्रोवाइड कराता है, सर्विस सर्व करता है poor section of the society को। और यहाँ पर सबसे ज्यादा बेनिफिट अगर देने का इसका मेन पॉइंट है तो वो है वुमेन को, स्त्री जो है भारत की नारी जो है उनके रिगार्डिंग यहाँ पर जो है सर्विसेज प्रोवाइड करानी है, उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराना है। तो कोऑपरेटिव सिस्टम के अंदर जैसे ही डिक्लाइन देखने को मिला तो 80s और अर्ली 90s के टाइम पीरियड के अंदर देखने को मिला एस एच एच जी यानी कि Self Help Groups. तो Self Help Groups जो है वो स्पेसिफिकली है क्या? ये एक ग्रुप होता है जिसके अंदर 10 से 20 लोग होते हैं जो फॉर्म किया जाता है लोकली, अपनी मर्जी से यहाँ पर ग्रुप के अंदर लोगों को चुना भी जाता है या फिर इन्वॉल्व करवाया जाता है। और यहाँ पर सोशल और इकोनॉमिक पर्पस के लिए इस ग्रुप का फॉर्मेशन होता है। और यहाँ पर मेन पर्पस जो है वो क्या होता है कि फाइनेंशियल सिक्योरिटी जो है मेंबर की वो किस तरीके से सुधारी जा सके। और यहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, जैसे कि पार्टनरशिप फॉर्म ऑफ बिजनेस में होता है कि भी रजिस्ट्रेशन इज नॉट कंपलसरी, अगर करवाना है तो कर सकते हो, नहीं करवाना है तो कोई बात नहीं है। तो इंडिया के अंदर जो है मेजोरिटी जो है वो अभी जो Self Help Groups है वो बैंक के साथ लिंक हो चुके हैं under the bank linkage programme. Same is basis of Indian micro finance model also. तो इसी तरीके से जो इंडिया में माइक्रो फाइनेंस मॉडल्स के तहत जो भी ग्रुप्स बने हैं उस मॉडल्स के तहत जो भी ग्रुप्स है वो सारे बैंक के साथ मेजोरिटी जो है वो लिंक हो गया है। तो बैंक लिंकेज जो है इसका स्टार्ट हुआ 1992 के अंदर नाबार्ड और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की गाइडेंस के अंदर। तो ये पॉइंट याद रखने वाला है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, तो इसको याद रखना है कि नाबार्ड और आरबीआई के गाइडेंस के तहत यहाँ पर बैंक लिंकेज शुरू हुई सोशल हेल्प ग्रुप्स की। इसका ओरिजिन कब हुआ?
इसका ओरिजिन क्यों हुआ, दो क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर इसके आंसर के अंदर जो पॉइंट्स निकल के आते हैं कि हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है, लेकिन हर प्रॉब्लम का सेम सॉल्यूशन नहीं होता और हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है एक इंडिविजुअल या एक जगह से नहीं निकल सकता। तो जो Self Help Groups है ये एक एंटरप्राइज की तरह काम करते हैं और ये जो है कलेक्टिव बैंक का जो है यहाँ पर किरदार प्ले करते हैं। तो यहाँ पर जो सेविंग्स होती है ग्रुप के अंदर जो भी मेंबर्स होते हैं वो अपनी छोटी-छोटी इनकम से जो छोटी-छोटी सेविंग्स करते हैं वो सेविंग्स यहाँ पर जमा की जाती है और इन्हीं में से डेबिट और क्रेडिट के फंक्शंस होते हैं, यानी कि जो जमा कराते हैं उसके ऊपर यहाँ पर इंटरेस्ट मिलता है और जो लोन लेते हैं उनको यहाँ पर इंटरेस्ट देना पड़ता है। लेकिन इंटरेस्ट के रिगार्डिंग यहाँ पर बात यह है कि जो बैंक्स होती है इससे इसका इंटरेस्ट ज्यादा होता है, लेकिन जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर जहाँ पर पैसे मिलते हैं मार्केट से उससे इनका इंटरेस्ट कम होता है। तो अभी जो है social help self help groups जो है ये जो है कंपनीज के साथ भी लिंक कर सकते हैं। Self help group corporate linkage भी अभी अवेलेबल है। तो वुमेन जो है Self Help Groups के अंदर government is providing interest subvention scheme, government ने वुमेन के लिए इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम भी शुरू की है। और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंस है सेल्फ, Self Help Groups का, यहाँ पर इनकम जो है गरीब की उसको किस तरीके से कलेक्टिव परफॉर्मेंस से इंक्रीज किया जा सके, ये एक मेन पर्पस है यहाँ पर। तो स्टेटिस्टिक्स देखते हैं Self Help Groups in India का। 80 लाख Self Help Groups जो है वो हाल के अंदर बैंक के साथ लिंक किए गए हैं। यहाँ पर 10 करोड़ से भी ज्यादा लोग जो है अलग-अलग ग्रुप के माध्यम से यहाँ पर जो है ग्रुप्स के मेंबर्स हैं, यानी कि अल्टीमेटली, अ, 10 करोड़ लोग 80 लाख Self Help Groups के माध्यम से बैंक के साथ जुड़े हुए हैं। और यहाँ पर जो Self Help Groups का जो फंड है वो उनका सभी 80 लाख Self Help Groups का अगर आप फंड देखें तो वो 6500 करोड़ से भी ज्यादा है। और 90% भारत के अंदर जो Self Help Groups है उसके अंदर जो मेंबर है वो विमेन है, यानी कि 10 करोड़ पीपल हमने जब कहा उसके अंदर 9 करोड़ से भी अधिक तो महिलाएँ हैं यहाँ पर। फिर जो है Self Help Groups bank linkage programme in India, तो इंडिया का माइक्रो फाइनेंस मॉडल जो है उसके तहत यहाँ पर 1992 के अंदर आरबीआई और नाबार्ड की गाइडलाइंस के तहत बैंक लिंकेज प्रोग्राम पॉसिबल हुआ है। भाई आपको सोचने में आएगा कि भाई Self Help Groups को बैंक के साथ लिंक कराने की क्या जरूरत है। तो भाई पहले फिर से देखिए कि Self Help Groups का पर्पस क्या है। Self Help Groups के अंदर 10, 20 से उससे भी ज्यादा नंबर के मेंबर हो सकते हैं। ये लोग अपनी छोटी-छोटी इनकम की जो सेविंग है वो यहाँ पर Self Help Groups के अंदर जमा कराते हैं, उसके ऊपर उनको इंटरेस्ट मिलता है, उसकी डायरी मेंटेन की जाती है या फिर आप बोल सकते हो पासबुक मेंटेन की जा सकती है। तो समझिए कि एक टाइम आता है जब एक सोल Self Help Group का जो नंबर ऑफ मेंबर है उसका रजिस्टर है वो समझिए कि सौ हो जाता है। तो सौ लोग जो है हर रोज आके पैसे जमा कराएँगे, फिर उनमें से कोई लोग जो है वो लोन लेने के लिए भी आएँगे, तो जो पैसे जमा होंगे वो कहाँ पर सेफली रखेंगे। दूसरी बात, जो लोन चाहिए तो समझिए कि जितना फंड यहाँ पर जमा हुआ है उनसे ज्यादा अगर लोन चाहिए तो क्या होगा। तो यहाँ पर जो है Self Help Groups अपनी दोनों तरफ की सेफ्टी के लिए, यानी कि जो पैसे उनके पास डिपॉजिट के तौर के ऊपर आते हैं उनकी सेफ्टी के लिए, और जो भी लोग मेंबर्स जो है वो लोन लेने के लिए आते हैं तो उस लोन के पैसे के लिए भी जो है Self Help Group जो है खुद को बैंक्स का सहारा लेने लगती थी। तो Self Help Groups के बारे में बाद में 1992 के अंदर नाबार्ड और आरबीआई ने कहा कि आप एक काम करो, आप लोगों को जो है बैंक जो है वो थोड़ा सा स्पेशल बेनिफिट और स्पेशल एज देगा, आप जो अपने पैसे भी यहाँ जमा कराइए और आपको जो लोन है वो सॉफ्ट इंटरेस्ट रेट के ऊपर मिलेंगे। कैसे समझिए, एज एन इंडिविजुअल अगर आप लोन लेने के लिए जाएँगे तो आपको बैंक बोलेगी कि दस प्रतिशत इंटरेस्ट है पर साल का, और अगर वही लोन जो है वो आपके, आपको चाहिए और आप Self Help Groups को बोलेंगे, Self Help Groups जो आपको पैसे देगा तो आपका जो इंटरेस्ट रहेगा वो बैंक के इंटरेस्ट से तो ज्यादा रहेगा, लेकिन अगर आपको बैंक मना कर देता है कि हम आपको नहीं देंगे लेकिन सोशल हेल्प ग्रुप को देगा, और सोशल हेल्प ग्रुप को जो पैसा मिलेगा वो दस प्रतिशत के ऊपर नहीं मिलेगा दोस्तों, उनको मिलेगा बहुत ही नेग्लिजिबल रेट के ऊपर, छह सात प्रतिशत के रेट के ऊपर। तो चार परसेंट तक का डिफरेंस यहाँ पर देखने को एक सिंपल से एग्जांपल में मिल सकता है। तो यानी कि इंडिविजुअल को या फिर एक पर्सन को जो नॉर्मली सबके लिए जो रेट होता है वो रेट सोशल हेल्प ग्रुप के लिए नहीं होता। सोशल हेल्प ग्रुप के ऊपर 25 to लेके 40 प्रतिशत तक का जो है इंटरेस्ट रेट के ऊपर यहाँ पर बेनिफिट दिया जाता है according to NABARD and RBI guideline. तो रोल स्पेसिफिकली क्या है Self Help Groups के? इनकम जनरेशन for पुअर, जो भी यहाँ पर मेंबर है जो गरीब है उनकी इनकम जो है वो कैसे जनरेट हो सके, उनके पड़े पड़े पैसे जो है उसके ऊपर से उनको इंटरेस्ट कैसे मिल सके, कैसे जो है वो लोग अपनी इनकम जो है इंक्रीज कर सके। दूसरा है access to bank for poor financial inclusion. तो जो गरीब है या फिर जो फाइनेंशियल नीड की अपेक्षा रखते हैं उन लोगों के लिए Self Help Group जो है वो बहुत सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड कराता है। अगेंस्ट रोवरी और अल्कोहलिज्म, अल्कोहलिज्म ये भी ये काम करता है। और प्रेशर ग्रुप इन ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत के अंदर अपनी बात रखने का यहाँ पर ये एक मजबूत जरिया होता है। फिर social upliftment of marginal sections, जो सोसाइटी के अंदर मार्जिनल सेक्शंस है जिनके ऊपर सबसे ज्यादा फोकस करने की जरूरत है ताकि जो है वो देश के अंदर अपना जो है एक अस्तित्व एस्टेब्लिश कर सके, एक सही तरीके का जो है अपना जो ऑब्जेक्ट है वो रख सके, अपने आप को इतना सेल्फ रिलायंट बना सके। तो इतना मार्जिनल सेक्शन है उन लोगों को सोशली अपलिफ्ट करने का काम करेगी। और यहाँ पर जो मेन चीज है वो मैंने रखी है लास्ट में, अपलिफ्टमेंट ऑफ वुमेन, की लेडीज जो है भारत की जो महिला है उनको अपलिफ्ट करना है, उनका विकास करना है, उनकी इनकम को इंक्रीज करना है। तो why self help groups are necessary in rural development. तो भाई भारत के अंदर अलग-अलग जगहों पे जो है पॉपुलेशन रहती है, जैसे कि रूरल और अर्बन एरिया में दोनों जगहों पे जो है गरीब देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर जो पॉवर्टी है उसकी जो चेन है उसको ब्रेक करने के लिए कलेक्टिव एक्शन प्लान की रिक्वायरमेंट थी। तो self employment and financial independence जो है पुअर सेक्शन को कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा? भाई क्रेडिट उन लोगों को मिलेगी, उनको पैसा कहीं से लोन के माध्यम से मिलेगा तो उनकी जो है लाइफ जो है आगे बढ़ सकती है। एम्प्लॉयमेंट मिलेगा तो सोशल इंडिपेंडेंस कैसे मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का जरिया जो है वो कैसे एस्टेब्लिश होगा। तो पुअर सेक्शन को इन सारी चीजों के लिए चाहिए पैसे, तो ये आते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप से। तो bank credits are not necessarily accessible to individual poor. Bank की लोन वगैरह की जो सहायता है वो गरीबों के लिए इजीली अवेलेबल करना नहीं होता है। तो यहाँ पर जो सेल्फ हेल्प ग्रुप से ये एक बेटर जो है चॉइस रहता है लोन के सामने बैंक के पास जाने से। भाई हमको पैसे नहीं मिलेंगे लेकिन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को मिलेंगे और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के माध्यम से हमें पैसे मिलेंगे। तो यहाँ पर इन लोगों को तो कोलेटरल के बिना भी यहाँ पर पैसे जो है प्रोवाइड किया जाते हैं। तो chance of successful income generation is high with self help groups than individual attempts. तो यहाँ पर इनकम जनरेशन का जो चांस है वो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को यहाँ पर साथ में रख के ज्यादा है, इंडिविजुअली अगर अटेम्प्ट करेंगे तो इतना ज्यादा नहीं है। जैसे हमने एग्जांपल देखा था उसी तरीके की चीज यहाँ पर इंक्लूड होती है। Guiding principle for formation of self help groups. तो यहाँ पर जो है मेनली जो है कलेक्टिव एफर्ट से साथ जो स्ट्रॉन्ग बिलीफ है, जो इंडिविजुअल्स अगर ग्रुप बनाने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाना इजी है। तो बिल्ड करना म्यूचुअल ट्रस्ट और म्यूचुअल सपोर्ट के ऊपर है हमको सेल्फ हेल्प ग्रुप्स। यहाँ पर हर इंडिविजुअल जो है इसको इक्वल और रिस्पॉन्सिबल तरीके से देखा जाता है। हर इंडिविजुअल जो है ये कमिटेड रहता है ग्रुप्स और जो, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का जो भी कॉन्स्टिट्यूशन डिसाइड किया जाता है उसके क्लोजेस के रिगार्डिंग, और यहाँ पर जो प्रोज एंड कॉन्स है उसके रिगार्डिंग भी जो है वो सारी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करता है। यहाँ पर जो डिसीजन लिए जाते हैं वो किसकी पहली और ज्यादा नीड है उनके हिसाब से, यानी कि प्रायोरिटाइज तरीके से यहाँ पर डिसीजन लिया जाता है। और जो यहाँ पर बिलीफ है कि commitment by an individual that Through the group their standard of living will improve. तो बिलीफ ये है कि अगर कमिटमेंट प्रोवाइड की जाती है इंडिविजुअल के द्वारा कि जो पैसे मुझको मिलते हैं मैं उसको योग्य तरीके से उसका उपयोग करूँगा, तो यहाँ पर उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव होने की सबसे ज्यादा उम्मीदें हैं। और जो सेविंग है ये मेन फाउंडेशन है ग्रुप को बनाने के लिए for कलेक्टिव एक्शन, यानी कि आपको ये ग्रुप का मेंबर बनना है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप मेंबर बनेंगे और लोन लेके चले जाएँगे। मेंबर बनना है और जो है Self Help Groups के अंदर कंट्रीब्यूट भी करना है, अपनी जो सेविंग है उसको यहाँ पर डिपॉजिट करवाना है। नो डाउट इसके ऊपर आपको बैंक की तरह इंटरेस्ट भी मिलेंगे और बहुत सारे बेनिफिट्स भी इसके साथ जुड़े होते हैं। लेकिन जो है आपको यहाँ पर ऐसे उद्देश्य से नहीं आना है Self Help Groups के अंदर मेंबर बनने के लिए कि भाई मैं मेंबर बनूँगा और दो महीने बाद मैं बोलूँगा मुझे तीन लाख रुपए की जरूरत है। तो कलेक्टिव एक्शन है, सबको यहाँ पर कॉन्ट्रीब्यूशंस देने हैं। फीचर्स जो है Self Help Groups की, उसकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। The term Self Help Groups या फिर जिसको एच एस एच जी बोलते हैं, ये डिस्क्राइब करती है wide range of financial and non financial association की। तो इंडिया के अंदर जो है accumulating saving and credit association जो है, जिसको अस्का भी बोलते हैं, ए एस सी ए, इसको प्रमोट करता है। गवर्न, ये गवर्नमेंट एजेंसी प्रमोटेड है और यहाँ पर एनजीओज और बैंक्स भी जो है इसके यहाँ पर सपोर्टिंग कैरेक्टर के रोल प्ले करते हैं। तो यहाँ पर जो डिस्टिंक्शन है दोनों के बीच में, डिफरेंस जो है वो ये है कि जो Self Help Groups है इसका ओरिजिन और इसका सोर्स ऑफ फंड, तो इसका ओरिजिन कब और क्यों हुआ है और इसको जो पैसे कहाँ से और कैसे मिलेंगे, यहाँ पर ये एक मेन क्वेश्चन है। दूसरी बात, भारत के अंदर जो several, several Self Help Groups है ये अब छोटे नहीं रहे, बहुत बड़े हो गए हैं और अंदर ये अभी काम करते हैं under pre existing NGO programs for thrift and credit और मोर ब्रॉड बेस्ड एक्टिविटीज, क्योंकि जैसे ही नंबर बड़ा हो जाता है तो इसके अंदर जो मेंबर्स होते हैं वो इंटरनली इसको मैनेज करते हैं, फिर बाद में member of number of individual और मेंबर जैसे ही बढ़ जाते हैं तो ये खुद Self Help Groups के लिए जो है इजी नहीं रहता है कि भाई किस तरीके से इसको मैनेज करे। तो यहाँ पर जो है ये लोग क्या करते हैं, बैंक्स के साथ तो लिंकअप कराते हैं, उसी तरीके से जो है ये लोग एनजीओ जो होते हैं उनके साथ हाथ मिला लेते हैं, ताकि एनजीओ वाले जो है उनका तो नाम ही है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस, तो यहाँ पर जो है तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस ये लोग होते हैं, तो इसलिए एनजीओ जो है इसको वेलफेयर एक्टिविटी के अंदर सबसे ज्यादा फोकस रहता है। तो यहाँ पर जो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स जो होते हैं वो सक्सेसफुल तरीके से अच्छे पैरामीटर्स को मेंटेन करते हुए यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। दूसरी बात, इसको जो है प्रमोट करने के लिए जो बैंक्स और जो डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट एजेंसी है ये इसको सपोर्ट करती है। Still others have been formed as a component of various physical and social infrastructure projects.
Self help groups को यहाँ पर जो है banks, NGOs, section eight companies under companies act 2013 और इसके अलावा कई अलग तरीकों से जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को मदद करने के लिए गवर्नमेंट, नाबार्ड, आरबीआई, बैंक्स, बहुत सारे लोग जो है इसको प्रोवाइड कराते हैं मदद, क्योंकि हर जगह पर रूरल जगह पर पहुँच के गरीबों की मदद करना, उनको लोन प्रोवाइड कराना हर बैंक के लिए पॉसिबल नहीं होता, उनके भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं। दूसरी बात, जो आरबीआई है उनकी भी कुछ गाइडलाइंस होती है, तो उनके मुताबिक जो है वो ज़्यादा लोअर रेट के ऊपर लोन प्रोवाइड नहीं करा सकते। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो है ये जो लोन की कम किल्लत है, बैंक सर्विस की किल्लत है, उस किल्लत की यहाँ पर जो है उसकी अब जो गैप है उस गैप को भरने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर जो स्ट्रेंथ है वो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की क्या है? सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की जो स्ट्रेंथ है ये इसकी कैटेगराइज मैनर के अंदर है। ये जो ग्रुप मेंबर से यहाँ पर कॉमनली जो है अपना जो सेविंग का फंड है वो डिपॉजिट करवाते हैं, उनकी जो स्मॉल सेविंग होती है रेगुलर बेसिस के ऊपर यहाँ पर जवाब जमा की जाती है, तो उसको एक सही तरीके से मैनेज किया जाता है डेमोक्रेटिक वे के अंदर। और यहाँ पर जो है जिनको ज़रूरत पड़ती है, जिसकी रिक्वेस्ट आती है और उनको प्रायोरिटी के देते हुए देखते हुए जो पैसे उनको दिए जाएँगे, तो यहाँ पर जो है पर्पस जो है वो ग्रुप का सेटिस्फाई हो जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है यहाँ पर हर ग्रुप के अंदर अलग अलग होता है, लोन के लिए अलग होता है और जो डिपॉजिट कराई जाती है उसके लिए अलग होता है। लेकिन लोन के अंदर जो है बैंक से ज़्यादा होता है, लेकिन जो लोकल मनी लेंडर से या फिर अनऑर्गेनाइज सेक्टर से जो पैसे आते हैं उनसे यहाँ पर जो है अमाउंट थोड़ी ज़्यादा रहती है। तो यहाँ पर average deposit and loan size of self help group is larger than individual account. किसी भी इंडिविजुअल के अकाउंट के एवरेज अमाउंट से यहाँ पर जो है डिपॉजिट की साइज भी बड़ी होती है और लोन की साइज भी बड़ी होती है। तो ये एक प्रायोरिटी सेक्टर वाली बात आ जाती है। तो बैंक ट्रांजैक्शन जो कॉस्ट है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का ये बहुत ही लो रहता है, क्योंकि यहाँ पर जो है इंडिविजुअल बोरोवर वो अलग चीज हो जाती है और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो है वो एक अलग चीज हो जाती है। तो rate of growth of credit absorption of self help group is much higher than individual borrowers under the priority sector. तो यहाँ पर इनको सर्विस भी ज़्यादा मिलती है, चार्ज भी कम पे करना पड़ता है, क्योंकि जो काम बैंक गाँव में जाकर नहीं कर सकती, गरीब लोगों के बीच जाकर नहीं कर सकती, ये जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स अपनी मैनेजमेंट स्किल्स और techniques के ऊपर जो है सबको प्रोवाइड कराती है जो भी सर्विसेज उनको चाहिए। वेदर it is deposit करानी है तो डिपॉजिट के ऊपर इंटरेस्ट मिलेंगे, लोन लेनी है तो लोन के ऊपर जो है अवेलेबिलिटी तो मेन चीज़ है कि आपको लोन मिलेगी, ये ही एक बहुत बड़ी और खूबी वाली बात है अपने आप के अंदर। तो यहाँ पर जो है bank can reduce the operating cost of forming in financing for self help groups involving NGOs और youth for forming and nurturing self help groups. तो बैंक का जो काम है वो आसान हो जाता है। तो इसी के रिगार्डिंग जो है ये सारी हेल्प प्रोवाइड कराता है। तो यहाँ पर जो एंटायर प्रोसेस है इंटरनल सेविंग की, क्रेडिट की, यहाँ पर सारी बैकअप की जाती है फाइनेंशियल एंड मैनेजरियल काउंसलिंग के द्वारा। और यहाँ पर जो प्रमोशन है new avenue of employment and motivation for enhancement of earning from ongoing activities. यहाँ पर इनोवेटिव तरीके से फाइनेंस को जो है यूज किया जाता है, टेक्निकली, सेंसिबली, फ्लेक्सिबली और रिस्पॉन्सिव तरीके से, फॉर्मल तरीके से जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जिस तरीके से काम करता है उसी तरीके से ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस के बुनियाद के ऊपर जो बैंक बैंकिंग सर्विस प्रोवाइड कराती है, ये सर्विस ये रूरल पुअर को प्रोवाइड कराते हैं। और यहाँ पर जो है भारत के अंदर जो पॉपुलेशन है वो टू थर्ड पॉपुलेशन जो है ये कहीं ना कहीं अलग-अलग तरीके से जान के ना जानते हुए ना जानते हुए ये एक Self Help Groups का कहीं ना कहीं ये लोग जो है मेंबर रह चुके होते हैं। इवन जो ये जो अपार्टमेंट सोसाइटी और ग्रुप्स के अंदर रहते हैं वहां पर जो बीसी चला करती है बीसी, तो ये बीसी भी जो है जिसको वीसी भी बोलते हैं और बीसी भी बोलते हैं। अगर बिहार है तो बीसी बोलेंगे, बिहार के अलग-अलग जगह पे, बिहार के अलावा यहाँ पर जो है इसको वीसी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी एक तरीके का Self Help Groups ही हो जाता है। तो ये जरूरी नहीं है कि जो Self Help Groups है वो रजिस्टर्ड हो, ये जरूरी नहीं है कि जो Self Help Groups है उसका जो है रजिस्ट्रेशन किया हुआ हो। तो बहुत सारी यहाँ पर थोड़ी सी अलग-अलग सिचुएशन अराइज होती है, अलग-अलग तरीके के Self Help Groups भी यहाँ पर होते हैं और हर के अंदर जो रेट है वो अलग-अलग रहता है। The group develop their own management system and accountability for handling the source generated. पैसे आएंगे किस तरीके से मैनेज करिए खुद डिसाइड करेंगे, डिसीजन मेकिंग पावर इनके हाथ में है। मेन पर्पस ये है कि जो मनी लेंडर से पैसे लेने जाएंगे तो जो एक्सप्लोइटेशन होता है उस एक्सप्लोइटेशन को रोकना है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट होना चाहिए, इकोनॉमिक प्रोग्रेस होना चाहिए, खास करके वुमेन्स का, और जो भी यहाँ पर फंड्स प्रोवाइड किया जाता है उसका यूटिलाइजेशन जो है ये अच्छी तरीके से हो। दूसरी जो रिकवरी जो है ये सही तरीके से हो। अगर कोई इंसान कहता है मेरे पास पैसे नहीं है तो उसके साथ किस तरीके से यहाँ पर रिकवरी की जाती है, ये भी एक मेन चीज है जो मेनली ये मैनेजमेंट सिस्टम के द्वारा ये डिसाइड करता है। तो जो भी Self Help Group जो है पांच बैंक के साथ एडवांस लीड के तहत यहाँ पर जो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच है उसके साथ कनेक्ट कर लेता है, तो इनको जो है गाइडलाइंस जो है वो बैंकिंग ऑफिशियल के द्वारा मिलती रहती है। यही लोग जो है इनको सपोर्ट प्रोवाइड कराने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर यूनिक अल्टरनेट, अल्टरनेटिव तरीका ये है क्रेडिट डिलीवरी का मैकेनिज्म जो है ये इसका बहुत ही सिंपल सा मैकेनिज्म है और यहाँ पर गरीबों की और महिलाओं की मदद करना इसका मेन पर्पज है। तो ये एक यूनिक तरीका है भारत के लोगों को जो उनकी बेसिक जो छोटी छोटी इनकम है, बेसिक नीड है, उसके यहाँ पर उस इन्वेस्टमेंट के ऊपर अच्छा रिटर्न मिले और जब जरूरत पड़े तब लोन मिले। तो Self Help Groups जो है वो ये एक बहुत ही बड़ी और अच्छी चीज है। तो Self Help Groups का जो लिंकेज है, इसका इंडिया का अब तक का एक्सपीरियंस कैसा रहा, इसके बारे में देखते हैं। The first organized initiative is directed was taken in Gujarat in 1954। Textile labour association जो है अहमदाबाद का, वहां पर वुमेन जो है उनको अपलिफ्ट कराने के लिए उनको प्राइमरी स्किल्स जैसे कि वीविंग, निटिंग, एम्ब्रॉयडरी और टाइप सेटिंग और स्टेनोग्राफर जैसी एक्टिविटीज प्रोवाइड कराने के लिए यहाँ पर काम शुरू हुआ था। और यहाँ पर जो है 1972 के अंदर ईला भट्ट जो है ट्रेड यूनियन अंडर लीडरशिप जो है उन्होंने फॉर्म किया था। तो उन्होंने सेवा नाम की एक चीज शुरू की थी, सेल्फ एम्प्लॉयड वुमन एसोसिएशन। तो ये एक सिस्टमेटिक स्ट्रक्चर था जो एक तरीके से सेल्फ हेल्प ग्रुप यहाँ पर था। तो दूसरा जो आया था 1992 के अंदर डेवलपमेंट जो अभी हुआ है नाबार्ड का, तो यहाँ पर नंदा 1995 जो है वो एक, और इसको बाद है सियोकांड 1998। तो यहाँ पर ना, नाबार्ड जो है इसका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर आपको पता होना चाहिए। और जो एपेक्स डेवलपमेंट बैंक है इंडिया के अंदर की नाबार्ड जो है ये विलेज, विलेजेस को, इंडस्ट्रियलिस्ट को, कॉटेज इंडस्ट्री वाले लोगों को, हैंडीक्राफ्ट और अदर रूरल, रूरल क्राफ्ट के लोगों को जो है रूरल डेवलपमेंट हो उसके रिगार्डिंग उनकी लाइफ, उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, उनको कई सारे फायदे मिले, उनकी सेविंग्स के ऊपर उनको कोई इंटरेस्ट दे, तो इन सभी पर्पस को ध्यान में रखते हुए Self Help Groups जो है ये एक बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप से पैसे लेने के क्या फायदे हैं भाई? जो पुअर इंडिविजुअल है इसको तो बहुत सारे फायदे मिलेंगे सेल्फ हेल्प ग्रुप से पैसे लेने से। ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो है लेंडर और बोरोवर के लिए दोनों के लिए कम है। और यहाँ पर जो लेंडर है handed only a single self help account instead of large number of sole side individual account. Borrower as a part of an self help groups cut down expenses on travel to the branch to get the loan sanctions. Sanction जो है इसके अंदर लोन का जो नॉर्मल बैंक के थ्रू लोन लेना पड़ता है उसके अंदर बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस होता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप से जो है प्रोसेस कम आ जाता है और जो है फायदा जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स वालों को ज्यादा और जल्दी मिलता है। तो डिफरेंट वे क्या है bank fund self help groups के, what are the different ways in which bank fund self help groups. तो यहाँ पर एनजीओ के माध्यम से, नाबार्ड के माध्यम से, आरबीआई के माध्यम से, अलग-अलग बैंक्स के माध्यम से जो है लेंडिंग दिलाई जाती है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को, और उन्हीं लेंडिंग में से इंडिविजुअल्स को जो लोन के लिए अप्लाई करते हैं उन लोग को पैसे मिलते हैं। नॉर्मल बैंक रेट से पैसे ज्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है जो सपोर्ट जो है वो एक तरीके से परिवार वाला, घर वाला सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलता है Self Help Groups के बीच में। तो दूसरा जो पार्ट है वीडियो लेक्चर का वो शुरू करते हैं, Public Distribution System, जिसको PDS भी बोलते हैं। तो ये फूड ग्रेन की अफोर्डेबल प्राइस और मैनेजमेंट ऑफ इमरजेंसी सिचुएशन के ऊपर वर्क करता है। कैसे इमरजेंसी सिचुएशन? जो किंगडम के टाइम था तो वहां पर कैसा था कि भाई अगर युद्ध हो जाता है तो जो क्रॉप्स उगाया है उसको वहां से लाके जो राज का बिल्डिंग है उसके अंदर कैसे लाया जा सके, तो भाई वहां पर भी स्टॉक्स मेंटेन होते थे। तो हम भी अपनी इमरजेंसी के टाइम पीरियड के लिए स्टॉक्स मेंटेन करते हैं, मैनेज करते हैं उसको, जिसको बोलते हैं Public Distribution System के तहत। तो यहाँ पर जो जैसे ही साल चले गए तो Public Distribution System को जो है वो लोग फूड सिक्योरिटी के नाम से जानने लगे और ये एक गवर्नमेंट की पॉलिसी का एक इम्पोर्टेंट पार्ट बन गया कि management of food economy in the country. History है ये 1992 के अंदर चालू हुआ था, उसके बाद इसका नाम बन गया आरपीडीएस यानी कि रिवैम्प्ड Public Distribution Scheme. उसके बाद जो है 1997 के अंदर आ गए फेयर प्राइस शॉप्स, और फेयर प्राइस शॉप्स के आने से इसका रिवैम्प्ड Public Distribution Scheme से नाम बन गया टारगेटेड Public Distribution Schemes. तो ये आपको याद रखना है, 1992 जिसका नाम था PDS, उसके बाद 1992 के बाद जो है ये आरपीडीएस हो गया और 1997 से ये हो गया टीपीडीएस, और उसी के रिगार्डिंग जो है यहाँ पर फेयर प्राइस शॉप्स का एस्टेब्लिशमेंट भारत के अंदर होने लगा। तो यहाँ पर जो है growing significance of PD, uh, TPDS क्या है, तो भारत के अंदर जो है पार्लियामेंट ने एक रोल प्रसार, रूल प्रसार किया। आर्टिकल 21 जो हमारा है कि उसके अंदर बोल दिया कि राइट to फूड ये भी एक एसेंशियल राइट है। तो Union Public for Civil Liberties versus Union of India का जो केस चल रहा था उसका रिजल्ट निकल के आया कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, जिसको एनएफएसए भी ना, नाम से जाना जाता है, 2013 का, तो यहाँ पर जो है टू थर्ड पॉपुलेशन जो है भारत की, इनको सब्सिडाइज रेट के ऊपर फूड ग्रेन्स प्रोवाइड कराने के लिए इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ। दूसरी बात, ये टारगेटेड Public Distribution Scheme के मैकेनिज्म के तहत ये काम करेगी। यहाँ पर जो फूड ग्रेन है वो गरीब को काफी कम दाम के ऊपर दिए जाते हैं, अच्छी क्वालिटी वाले फूड ग्रेन्स प्राइवेट शॉप से भी यहाँ पर, अ, कंपेयर करके देखना है तो देख लीजिए, लेकिन अच्छी क्वालिटी के जरूर से होते हैं। फिर जो फूड ग्रेन्स है ये डायरेक्टली फार्मर से परचेज किए जाते हैं, तो फार्मर को भी जो है डायरेक्ट पैसे यहाँ पर मिलते हैं। तो जो 2022 तक डबल करने की जो आशा है फार्मर की इनकम। दूसरी बात, 150% इनपुट क्रेडिट प्रोवाइड कराना है, इनपुट कॉस्ट का पैसा प्रोवाइड कराना है। तो ये जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस, तो ये सारे स्टेप्स जो है ये PDS के इंपॉर्टेंट स्टेप्स है। यहाँ पर जो टीपीडीएस इसका फंक्शन है procurement of food grain, यानी कि फ़ूड ग्रेन को पहले तो जमा करना है, फिर इसका स्टोरेज करना है, इसके बाद इसको परिवार के लिए, फैमिली के लिए अलोकेशंस के ऊपर भेजना है। भेजते समय जो है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ़ फ़ूड ग्रेन्स, ये भी एक पॉइंट यहाँ पर बनता है। तो एक एक पॉइंट को डिटेल से लेने की बात करेंगे। मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो होता है प्रोक्योरमेंट ऑफ़ फ़ूड ग्रेन्स, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो है पैसे अब जो है फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया जो है वो परचेज करती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस से, यानी कि फार्मर्स की भी यहाँ पर जो है कोई एक्सप्लोरेशन एक्सपेक्टेशन ना हो, और जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उसकी प्राइस डिसाइड करता है commission for agriculture cost and price, जिसको सी ए सी पी के नाम से भी जाना जाता है। तो दो तरीके के प्रोक्योरमेंट होते हैं, सेंट्रलाइज और जो है डिसेंट्रलाइज। तो सेंट्रलाइज के अंदर food corporation of India directly purchase करता है, और जो इसके अलावा डिसेंट्रलाइज है उसके अंदर 10 स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी अलग अलग माध्यमों से जो है फ़ूड यहाँ पर फ़ूड ग्रेन्स परचेस करते हैं। सेंट्रल का जो पूल होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस का, उसको ध्यान में रखते हुए एफसीआई के बिहाफ से। ये क्यों करते हैं भाई डिसेंट्रलाइज प्रोक्योरमेंट? भाई जो स्टेट होते हैं भारत के अंदर अलग अलग, तो अलग अलग चीजें अलग अलग स्टेट के अंदर उगती है। तो यहाँ पर जो है लॉन्ग डिस्टेंस के अंदर अगर हम देखा जाए तो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ़ ग्रेन्स ये बहुत ही सारा, इसके साथ बहुत ही सारे पॉइंट्स कनेक्टेड बनते हैं। तो यहाँ पर जो एक्सपेंडिचर होता है इनकर, ये मिनिमाइज करने के लिए और जो है हर स्टेट के बीच में जो है कनेक्टिविटी बनी रहे regards to food safety and security, कि लोगों के लिए जो है पैसे जो है यहाँ पर फार्मर्स को यहाँ पर अच्छी तरीके से मिले, ताकि जो है फेयर प्राइस के ऊपर अच्छी क्वालिटी के गुड्स लोअर प्राइस के ऊपर गवर्नमेंट को प्रोवाइड कराना मुश्किल ना हो। तो स्टोरेज जो है फ़ूड ग्रेन्स का यहाँ पर फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया अपने गोदाम के अंदर करती है, और जब भी यहाँ पर इनसफिशिएंट देखने को मिलती है तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट के वेयर हाउसेस जो है, वेयर हाउस कॉर्पोरेशन उनकी मदद लेती है। और यहाँ पर अगर यहाँ से भी नहीं होता तो अलग अलग स्टेट की गवर्नमेंट एजेंसी या फिर जो है प्राइवेट पार्टी से यहाँ पर पैसे ये जो वेयर हाउसेस है ये लोग लेते हैं। तो यहाँ पर मुसीबत क्या होती थी कि एक तो जगह ना होती थी फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया के पास सामान रखने के लिए, फ़ूड ग्रेन्स रखने के लिए। दूसरी बात, यहाँ पर जो चीजें हैं वो बिगड़ने लगती थी फ़ूड ग्रेन्स, और जो डैमेज है वो देखने को मिलता था कैप और कवर एंड फ्लिंच स्टोरेज के अंदर। तो यहाँ पर जो है काफी सारा फूड जो है डिस्ट्रॉय हुआ देखने को मिलता था। पहले भी newspaper के अंदर इसके रिगार्डिंग बहुत सारे न्यूज आया करते थे कि भाई गवर्नमेंट ने जो अपनी सेफ्टी के लिए जो अन्न बचा के रखा था, जो छुपा के रखा था, तो उस अन्न के अंदर जो है कोई इश्यूज आ गए। मानसून के अंदर तो सबसे ज्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है रिगार्ड्स to जो भी यहाँ पर फ़ूड ग्रेन्स इन्होंने परचेज करके रखे हैं। तो एलोकेशन ऑफ़ फ़ूड ग्रेन्स यहाँ पर सेंट्रल को बात कर दी, सारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है सेंट्रल इश्यू प्राइस के तहत यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन की जो सारी एक्टिविटी है, ये जो है स्टेट गवर्नमेंट के हाथ के अंदर धर दी। स्टेट गवर्नमेंट को बोल दिया कि आप जो फ़ूड ग्रेन्स जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करें, राशन कार्ड का यहाँ पर आप जो है ख्याल रखें, एंट्री वगैरह रखें, सुपरविजन जो है फेयर प्राइस शॉप का ये भी इनको स्टेट के हाथ में दे दिया। तो यहाँ पर जो अलोकेशन ऑफ़ बीपीएल कार्ड और जो एएवाई है, यानी कि अंत्योदया अन्न योजना जो poorest among the BPL families है, उन लोगों के लिए यहाँ पर बेनिफिट देखने को मिला। उन लोगों को अच्छी अमाउंट का, जो अच्छी क्वांटिटी का जो फ़ूड ग्रेन है इनको प्रोवाइड किया जाता है, ताकि जो है ये लोग जो इकोनॉमिकली वनरेबल कंडीशन के अंदर रह रहे हैं तो यहाँ पर थोड़े से खाना खाने के बाद काम करने के लिए योग्य और सक्षम बन सके। और यहाँ पर जो एपीएल फैमिली है उनको भी यहाँ पर जो इसका बेनिफिट मिलता है। जो अवेलेबिलिटी ऑफ़ फ़ूड ग्रेन्स है, stock in the central pool and the past lifting of food grains by state from central pool. तो ये जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी रूल्स और रेगुलेशंस बनते हैं उसके रिगार्डिंग उनके सुपरविजन और कंट्रोल के बगैर, लेकिन वो जैसा बोलते हैं उसके रिगार्डिंग यहाँ पर होते हैं। मैं आपको बता दूँ, फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया जो है ये एक गवर्नमेंट बॉडी है, बाहर की नहीं है, प्राइवेट वाली नहीं है, सेमी गवर्नमेंट नहीं है, तो ये आपको याद रख लेना है। पीडीएम्स के अंदर क्या रिफॉर्म्स देखने को मिले, आधार कार्ड को लिंक कराना, डिजिटलाइजेशन कराना राशन कार्ड का ये जरूरी हो गया, ताकि पता चले कि जो इंसान आ रहा है फ़ूड ग्रेन्स परचेस करने के लिए ये सही में कौन है और कहाँ से बिलोंग करता है। जो फेयर प्राइस शॉप है भारत के अंदर उसको डिजिटलाइज करने की कोशिश की, कंप्यूटराइज करने की कोशिश की, ताकि जो पॉइंट ऑफ़ सेल है, जो पीओएस है, वो डिवाइस के तहत यहाँ पर काम कर सके। फिर है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। तो यहाँ पर जो है बाद में गवर्नमेंट ने एक ऐसी चीज शुरू की थी कि अगर फेयर प्राइस शॉप के अंदर खाना नहीं मिलता है तो आपको जो है वो उसके रिगार्डिंग पैसे जो है आपको डायरेक्टली आपके अकाउंट के अंदर जमा कर दिए जाएँगे। तो उसके लिए क्या जरूरी है, बैंक अकाउंट का लिंकिंग और आधार कार्ड का लिंकिंग। तो अभी जो है इंडिया के अंदर तीन हजार करोड़, तीस हजार करोड़ जो है ईच ईयर यहाँ पर जो है ट्रांसफर करने से फायदा होता है। फिर है जीपीएस टेक्नोलॉजी का यूज करना, जो बसेस के, जो ट्रक्स के अंदर सामान जो फूड ग्रेन्स है एक राज्य से या दूसरे राज्य में या फिर एक राज्य के अंदर अलग जगह पे ऊपर ट्रैवल हो रहे हैं, तो इसके बीच में कोई गपला ना हो जाए, इसलिए जीपीएस ट्रैकिंग सिस्टम लगाना। और यहाँ पर जो है वेब बेस्ड सिटीजन पोर्टल, तो यहाँ पर जो है पब्लिक ग्रीवेंस रिड्रेशन मशीनरी जो है, जिसका शॉर्ट फॉर्म है पीजीआरएम, उसको टोल फ्री नंबर के साथ दिया गया है। कॉल सेंटर का नंबर जो रजिस्टर कंप्लेन है यहाँ पर आप करा सकते हो, या फिर आप अपने यहाँ पर जो है सुझाव भी दे सकते हो। तो अल्टीमेटली जो समरी निकल के आती है वो ये है कि ये एक बहुत ही बड़ा भारत सरकार का कदम है, और जो Public Distribution स्कीम है उसके तहत जो एनएफएसए है उसके तहत अभी बयालीस प्रतिशत जो कार्ड्स है वो लिंक हो चुके हैं और पॉइंट ऑफ सेल्स जो है वो ये भी अवेलेबल करा दिया गया है। सतहत्तर हजार रेशन शॉप्स के ऊपर यानी कि फेयर प्राइस शॉप्स के ऊपर। तो 100 प्रतिशत का जो डिजिटलाइजेशन ऑफ कार्ड का जो आंकड़ा है वो अभी दूर नहीं है, बहुत ही जल्द यहाँ पर अचीव हो सकता है। तो यहाँ पर मेन चीज ये है कि जो PDS के रिफॉर्म से ये एक राइट डायरेक्शन के अंदर हुए हैं। दूसरी जो इनसफिशिएंसी थी सिस्टम के अंदर, इससे ये रिमूव होगी और यहाँ पर जो फूड सिक्योरिटी है millions of people in the country के लिए यहाँ पर ये काम करेगी और जो है कई सारे लोगों को इससे बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर इतना ही। इस वीडियो को शांति से समझने और सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for learning. Bharat माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।